यहाँ पे बहुत ज़्यादा सांप रहता है और इतना गाढ़ हो जाता है बारिश के टाइम में इतना। दोनों देखिए कितना मस्त लड़ रहा है दोस्तों, माँ बेटा। हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों अभी सुबह के आठ बज चुके हैं। दोस्तों मेरी ओर से आप सबों को ढेर सारा प्यार भरा नमस्कार।
नमस्कार।
तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे और दोस्तों अपने अपने ज़िंदगी में सब खुश होंगे। तो दोस्तों अभी हम लोग फ़िलहाल आए हुए हैं खेत साइड, क्योंकि आज बकरी चराना था तो मम्मी भी घर में नहीं है, गई वो शादी घर में। और दोस्तों अभी मम्मी आएगी शाम तक और हम लोग आए हुए हैं बकरी लेके, जो हम लोग देहात भाषा में बोलते हैं, खोरठा भाषा में, जैसे छगरी छगरी चराने आ जा रहे, तो वही बकरी लेके आए हुए हैं।
बकरी लेके चराने के लिए,
तो बकरी चराएंगे यहाँ पे और आप लोग को दिखाएंगे दोस्तों बहुत कुछ। और एक चीज़ आप लोग को दिखाएंगे दोस्तों, क्योंकि अब गर्मी का टाइम आ गया तो गांव देहात में बहुत ज़्यादा अब निकलता है बिच्छू सांप वगैरह निकलता है। तो वो जगह भी आप लोग को दिखाएंगे कि हम लोग के घर के जस्ट बगल में बहुत ज़्यादा निकलता है, तो वो जगह भी आप लोग को दिखाएंगे दोस्तों। और अभी हम लोग फ़िलहाल बैठे हैं एक जगह और बकरी देखिए उधर लड़ रहा है, दोनों देखिए कितना मस्त लड़ रहा है दोस्तों, माँ बेटा लड़ाई कर रहा है।
और बकरी उधर चल रही।
आओ इधर आओ, आओ आओ। और दोस्तों भी और सीजन भी दोस्तों आ गया है अब पतझड़ का, जो कि पत्ता उत्ता झड़ जाता है पेड़ का। देखिए कितना सारा पत्ता जमा हो गया है। और दोस्तों अभी मौसम है महुआ गिरने का, जो कि महुआ गिरने लगा है हम लोग का। और उतना नहीं गिर रहा है, थोड़ा थोड़ा गिर रहा है, एक दो भी ज़्यादा नहीं गिर रहा है, जो कि आप लोग को पीछे साइड दिख ही रहा होगा कि महुआ का पेड़ ही है ये, जो मेरा ही है। और उधर भी है और उधर भी है, बहुत सारा पेड़ है जो। और दिखाते दोस्तों भी एक दो गिरता है, ज़्यादा नहीं गिर रहा है। देखिए दोस्तों कितना मस्त है, देखिए दोस्तों कितना सारा है, अभी ज़्यादा नहीं है लेकिन कितना मस्त है। महुआ का ही फल होता है महुआ पेड़ का, जो कि अब गिरने लगा है। और दोस्तों भी आप लोग को बता देना चाहते हैं कि जो ये महुआ का फल होता है इसको हम लोग खाते भी है। और इसको कैसे खाते हैं दोस्तों, इसको पानी में उबालते हैं, मस्त पानी में उबालते हैं। और इसका जो ये वाला जो फूल दिख रहा होगा आप लोग को, इसको निकाल देते हैं। निकालने के बाद फिर इसको उबाला जाता है और उबालने के बाद दोस्तों इसको हम लोग सत्तू होता है, सत्तू में हम लोग मिला के इसको खाते हैं। बहुत मस्त लगता है दोस्तों ये महुआ का फूल जो खाया जाता है, खाओ। और दोस्तों भी इधर बैल भी है जो आया हुआ है। और दोस्तों भी आप लोग को दिखाते हैं कि हम लोग को जो बहुत ज़्यादा सांप सांप बिच्छू निकलता है वो जगह भी आप लोग को दिखाएंगे दोस्तों। कल प्रीति जी गई थी बोनाफाइड सर्टिफिकेट लाने के लिए, अभी छात्रवृत्ति का फॉर्म भरा रहा है तो सोचे भर देंगे जो आएगा। तो वही छात्रवृत्ति का फॉर्म भरने के लिए बोनाफाइड सर्टिफिकेट लाने के लिए कॉलेज जाना पड़ा था दोस्तों। और देखिए दोस्तों ये जो पल्हा पत्ता है, ये वाला जो झाट है इतना गार हो जाता है ना, इतना गार होता है कि यहाँ घुसने में भी डर लगता है हम लोग को। अभी थोड़ा उस तरह नहीं है, अभी थोड़ा पतझड़ का मौसम है इसलिए सूख गया है। और बहुत ज़्यादा यहाँ सांप बिच्छू रहता है दोस्तों। और एक आप लोग को दिख रहा होगा दोस्तों, उधर जो पेड़ दिख रहा है वहाँ पे दियाड़ है, दियाड़ जो कि बहुत निकलता है बिच्छू। बारिश के टाइम में इतना बिच्छू निकलता है दोस्तों, आप लोग को वो भी वीडियो आप लोग को दिखाएंगे दोस्तों, बहुत ज़्यादा निकलता है। और दोस्तों अभी फ़िलहाल दोस्तों आप लोग को एक चीज़ दिखाते हैं जो आम के पेड़ में लगा रहता है, जिसको बोलते हैं हम लोग आम चटवा। तो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा रहता है। जैसे हम हाथ उसमें सटाएंगे दोस्तों देखना कितना ज़्यादा उड़ेगा, बहुत ही रहता है पेड़ में ये। देखेगा दोस्तों कितना उड़ेगा, देखिए कैसे उड़ रहा है, बहुत ज़्यादा रहता है, एकदम छोटा छोटा रहता है और बहुत तेज़ उड़ता है ये। अभी आप लोग को हल्का हल्का देखिए दिख रहा होगा, बहुत तेज़ उड़ता है दोस्तों। अब मतलब अभी आम का टाइम आ गया ना, इसीलिए पहले पेड़ में नहीं रहता है, जब आम उम मंजूरता है और आम उम फड़ता है तभी आता है ये। और दोस्तों अब टाइम भी ज़्यादा हो गया दोस्तों, और लगभग एक बज चुका है। तो दोस्तों अब जाएंगे घर, क्योंकि मेरी वाइफ चली गई है घर और बकरी उकरी लेके अब जाएंगे दोस्तों घर। फाइनली मेरी वाइफ पहले चली गई है क्योंकि उसको खाना बनाना पड़ेगा अभी दोपहर का, और दोपहर में खाना क्या बनेगा घर में दोस्तों आप लोग को वो भी दिखाएंगे। और पहले अभी चलते दोस्तों घर, क्योंकि टाइम भी ज़्यादा हो चुका है और बकरी उकरी लेके जाएंगे। आओ आओ आओ, बकरी मेरा उस साइड है जो कि चर रहा है, तो उसको ले जाएंगे घर बांधेंगे। पल्हा पल्हा भी तोड़ लेंगे बकरी के लिए। अभी करीबन तीन बजे तक बंधा रहेगा, तीन बजे के बाद फिर खोलेंगे दोस्तों। तो फिलहाल अभी चलते हैं और पल्हा भी तोड़ लेते हैं दो चार को। तो दोस्तों फाइनली पल्हा तोड़ लिए, ये जामुन का है और इसको अभी लेके जाएंगे घर क्योंकि बकरी के लिए। और तोड़ेंगे दोस्तों आम का पल्हा जो कि अभी पेड़ पे चढ़ेंगे और तोड़ के लेके जाएंगे फिर स्पेशल। अभी इतना सारा तोड़े हैं जो कि आप लोग को दिख रहा होगा दोस्तों। अब यहाँ से हम चलते हैं डायरेक्ट घर और घर जाके देखते हैं। अभी थोड़ा देर तो पहले गई है, जाके देखते हैं क्या क्या खाना बन रहा है और आप लोग को दिखाएंगे दोस्तों, क्योंकि एक बज चुका है। और <clears throat> दोस्तों दे दिए खाने के लिए बकरी को जो तोड़ के लाए अभी।
तो दोस्तों फाइनली घर पहुंच गया और आप लोग को दिखाया भी कि बकरी को दे दिया पल्हा जो तोड़ के लाए थे और बांध भी दिया। और दोस्तों देखिए मेरी वाइफ अभी बैठी हुई है चूल्हा के पास, वो क्या कर रही है, मतलब अभी साफ़ सफाई कर रही है, फिर भी खाना बनाएगी। अभी इतना लेट से अभी खाना नहीं बना था क्या?
नहीं,
तो इतना लेट कैसे,
बनाएंगे हम ज़्यादा
कब?
अभी।
अभी। तो दोस्तों अभी खाना नहीं बना है और अभी बनाना स्टार्ट करेगी। देखिए इसको चूल्हा को भी नीप नीप के रखी हुई है और इधर झाड़ू भी लगा रही थी। और दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा आप लोग को कमेंट करके बताइएगा। और आज का वीडियो बस यहीं तक है दोस्तों। और इस चैनल पे जो नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय जोहार।
बाय बाय, जय हिंद, जय जोहार।